यदि आप अष्टलक्ष्मी नवनिधि कुबेर को प्रसन्न करना चाहते हैं, लक्ष्मी को बढ़ाना चाहते हैं, तो ये दीपावली भाग्यशाली अवसर हो सकता है आपके लिए। जोधपुर के पंडित श्रीमाली जी द्वारा निर्मित अष्टलक्ष्मी नवनिधि कुबेर कलश प्राप्त करके आप अष्टलक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। इस कलश में आपको दीपावली पर स्थापित करने के लिए लक्ष्मी चरण पादुका, दक्षिणावर्त शंख जैसी दिव्य अनेक वस्तुएं मिलेंगी और दीपावली पूजन के लिए पारद लक्ष्मी कुबेर गणेश प्रतिमा, संपूर्ण महालक्ष्मी यंत्र जैसी दिव्य अनेक वस्तुएं मिलेंगी। और घर की महिलाओं के पूजन के लिए नाग केशर और पंच धातु की डिब्बी, रक्त गूंजा, गोमती चक्र जैसी दिव्य अनेक वस्तुएं मिलेंगी। और घर के मुखिया के लिए स्फटिक श्री यंत्र पेंडल और ब्रेसलेट भी मिलेंगे। ये कलश आप घर बैठे ही प्राप्त कर सकते हैं। आप हमारे इन नंबरों पर संपर्क करें 0291-2621625।
नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन हमारे इस चैनल पर। आज हम बात कर रहे हैं एक विशेष समस्या की, एक विशेष दोष की, एक विशेष जानकारी की। प्राय जो भी अपनी जन्म कुंडली लेकर के आते हैं वह एक बात पूछना नहीं भूलते कि मेरी कुंडली में क्या पितृदोष है, क्योंकि ज़्यादातर जो लोग भी ज्योतिष के नाम पर अपना कार्य व्यवसाय कर रहे हैं उनके पास में दो या तीन ऐसे सेंटेंस हैं जिससे किसी को भी कुछ भी बोला जा सकता है। आपके ऊपर पितृदोष है, आप पर शापित दोष है, आप पर किसी ने कुछ करवा दिया है, आप तांत्रिक प्रयोग के शिकार हैं, तांत्रिक दोष के शिकार हैं, या आप पर पूर्व जन्म का कोई दोष है जिसका कि कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दे सकता है। ऐसी बातें बोल करके आप दूसरों को गुमराह तो कर सकते हो, लेकिन जो ये सुनेगा उसका दिमाग जरूर परेशान हो जाएगा। वो सोचने लग जाएगा मैं ऐसा क्या करूं जिससे मेरे जीवन में भी उजाला है, जिससे मेरे जीवन में भी पितृदोष नाम का ये श्राप है यह हमेशा के लिए मिट जाए या ये शांत हो जाए। तो हम दूसरों को तो सिखा नहीं सकते, दूसरों को ज़बरदस्ती बता नहीं सकते कि आप ये मत बोलिए, लेकिन मैं आपको जानकारी ज़रूर देना चाहता हूँ कि पितृदोष है क्या। ये सुन करके, ये समझ करके फिर आप स्वयं इसको मंथन कीजिए, फिर अपने आप सोचिए कि क्या आप पर पितृदोष है या नहीं है। तो सबसे पहली बात कि सीमा एक ऐसा शब्द है जिससे पूरी दुनिया जुड़ी हुई है और उससे प्रभावित भी होती है।
प्रत्येक वस्तु, प्रत्येक प्राणी इस संसार में अप्रत्यक्ष रूप से प्रत्यक्ष रूप से जुड़ा हुआ है। सभी की अपनी एक सीमा होती है, एक मर्यादा होती है। जब इस सीमा का, इस मर्यादा का उल्लंघन हो जाता है, उल्लंघन कर दिया जाता है, तब अहित ही होता है, बर्बादी ही होती है। उदाहरण के तौर पर पानी को ले लीजिए। जब तक जल अपनी मर्यादा में है, अपनी सीमा में है, हम सभी के लिए प्राण देने वाला है। परंतु यदि पानी, यदि जल अपनी सीमाओं को लांघ करके समुद्र से निकल करके शहर में आ जाए, बाढ़ आ जाए, इतनी सारी बारिश हो कि पानी को जाने के लिए जगह न बने, तब क्या होगा? जो कि आप टीवी पर देखते हैं कि हर तरफ पानी ही पानी है, उसकी लहरें, पानी की लहरें मकानों को ध्वस्त कर दे, तब क्या होगा? हवा के बारे में सोचिए, जब तक हवा मध्यम रूप से बह रही है हमारी सांस चल रही है, परंतु यही हवा अपनी सीमाओं को लांघ जाए, अपनी मर्यादा छोड़ दे, अपना अनुशासन त्याग दे, तो क्या होगा? आंधी और तूफान, चारों ओर हाहाकार ही हाहाकार। अतः यह तो स्पष्ट है कि प्रत्येक वस्तु, प्रत्येक प्राणी एक सीमा में, एक मर्यादा में, एक अनुशासन में है, तब तक ही वह सबके लिए अच्छा है, उत्तम है। यह बात हमारे घर परिवार और धार्मिक संस्कारों पर भी लागू होती है। घर परिवार के सदस्य सीमाओं का उल्लंघन करें या मर्यादा को ताक पर रख दें तो क्या होगा? इस कारण से जो परिवार है उसका प्रत्येक सदस्य को कष्ट उठाना ही पड़ेगा। एक घर परिवार का अनुशासन टूटेगा, मर्यादा भंग होगी, तो इसका प्रभाव आसपास के घरों में, घरों से मोहल्ले में और मोहल्ले से समाज पर भी निश्चित रूप से पड़ेगा। इसी प्रकार जो परिवार का मुखिया है या जो परिवार का प्रमुख है, मेन जो व्यक्ति है, वह जो भी कर्म करेगा, सत्कर्म या दुष्कर्म, उसका फल उसके बाद उसके परिवार के सदस्यों को भुगतना ही पड़ेगा, विशेषकर उसकी संतान को। यह फल अच्छा भी हो सकता है और यह फल बुरा भी हो सकता है। यह तो उस मुखिया के, यह तो उस प्रमुख के, मेन जो पर्सन है हमारे परिवार का, उसने क्या कर्म किए उस पर निर्भर होगा। ठीक, यदि मेन पर्सन ने अच्छे काम किए हैं तो निश्चित रूप से वह अपने परिवार को संपन्नता और जो, जो हैप्पीनेस है, प्रसन्नता है, वो दे पाएगा। और यदि उसने अनैतिक और दुराचार ही किए तो वह अपने परिवार को अपमान और घृणा के अतिरिक्त इसके सिवा और क्या दे सकता है। इस प्रकार के दुष्परिणाम ज्योतिष शास्त्र में पितृदोष के नाम से जाने जाते हैं। यह पितृदोष किसी पूर्वज द्वारा मर्यादा भंग करने से हो सकते हैं। इनके कारण व्यक्ति को आर्थिक संकट, विभिन्न कार्यों में बाधा, शादी विवाह में रुकावट, पारिवारिक झगड़े, अपमान, अपयश, दोषारोपण, पारिवारिक सदस्यों का बार बार बीमार होना, इनकम नहीं होना, व्यापार व्यवसाय में निरंतर लॉस होना, नौकरी आदि में बार बार प्रॉब्लम आना या नौकरी बार बार छूट जाना, यह सब दोष उत्पन्न हो सकते हैं।
पितृदोष के कारण घर के सदस्यों को स्वप्न में सांप भी दिखाई सांप भी दिखाई दे सकते हैं। पितृदोषों को स्थूल रूप से छह भागों में अर्थात छह ढंग से पितृदोष आपको हो सकता है या छह ढंग के पितृदोष देखे जा सकते हैं। सबसे पहला गोत्र दोष, सेकंड कुलदेवी दोष, थर्ड शाकिनी डाकिनी दोष, फोर्थ प्रेत दोष, फिफ्थ क्षेत्रपाल दोष और सिक्स्थ है बेताल दोष। अब उससे बड़ी बात आ जाती है कि पितृदोष है या नहीं, यह कैसे ज्ञात करें, इसका पता कैसे लगाया जा सकता है कि पितृदोष है या नहीं है। तो जातक की जन्म कुंडली देख करके जो भी व्यक्ति है, जो भी परिवार का मुखिया है, जिसको अपने जीवन में, जिसके परिवार में सबसे ज़्यादा समस्याएं आ रही है, उसकी कुंडली देख करके पितृदोष का पता है लगाया जा सकता है। सूर्य आत्मा और पिता का कारक है, ठीक, पिता का विचार सूर्य से होता है, इसी प्रकार चंद्रमा का विचार माता से होता है। मन और माता का कारक ग्रह चंद्रमा है। सूर्य जब राहु की युति में हो जाए तो ग्रहण योग होता है। सूर्य का ग्रहण अर्थात आत्मा और पिता का ग्रहण हुआ। सूर्य राहु की युति पितृदोष का निर्माण करती है। सूर्य और चंद्रमा अलग अलग या दोनों ही राहु की युति में हो, केतु की युति में हो तो पितृदोष होता है। शनि और सूर्य पिता पुत्र है, यह सूर्य का नैसर्गिक शत्रु भी है, अतः शनि की सूर्य पर दृष्टि भी पितृदोष उत्पन्न करती है। इसी प्रकार पितृदोष से जातक आदि व्याधि उपाधि तीनों प्रकार की पीड़ाओं से कष्ट उठाता है। उसके हर कार्य में अड़चन आ सकती है। कोई भी कार्य सामान्य रूप से या नॉर्मल ढंग से निर्विघ्न बिना किसी बाधा के संपन्न नहीं हो सकता। दूसरों की दृष्टि में जातक सुखी दिखाई पड़ता है, परंतु जातक खुद अंदर से बहुत दुखी होता है, टूटा हुआ होता है, जिंदगी में कष्ट उठाता है। कष्ट किस बात का होगा, इसका विचार और निर्णय सूर्य और राहु की युति या सूर्य शनि का दृष्टि संबंध या युति किस भाव में है उस भाव पर निर्भर करेगा। अब एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको एक कुंडली बता रहा हूं, ये साइड में देखिए, एक व्यक्ति की कुंडली है। इस कुंडली में जो पितृदोष है वो पंचम भाव से है। यहां पर सूर्य, राहु, शनि इन तीनों की युति है और बुध भी इनके साथ में है। लेकिन बुध जो है प्रयोजनहीन है, इससे पितृदोष पर अच्छा या खराब कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है। लेकिन द्वादशेश होने के कारण अर्थात ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड होने के कारण फिफ्थ हाउस में बैठा हुआ बुध यह संतान भाव को खराब जरूर कर रहा है, जातक के संतान उत्पन्न करने में बाधक बन रहा है। इस प्रकार के पितृदोष निवारण के लिए एक मंत्र है, सर्व पितृ मनोकामना सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा। मंत्र एक बार फिर सुन लीजिए और हो सकता है तो किसी डायरी में लिख लीजिए। सर्व पितृ मनोकामना सिद्ध कुरु कुरु स्वाहा।
यह मंत्र का जाप करते हुए तांबे के पात्र से पीपल के वृक्ष पर जल अर्पित करना चाहिए या जल सींचना चाहिए। पीपल वृक्ष की प्रदक्षिणा करें, वहां पर दीप जलाएं, पितृ स्तवन या विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। अर्थात यदि नियमित हो सकता है तो नियमित करें, नहीं तो श्राद्ध पक्ष के जो पंद्रह दिन हैं, तेरह सितंबर से अट्ठाईस सितंबर तक दो हज़ार उन्नीस में श्राद्ध पक्ष आने वाला है। इन पंद्रह दिन में आप ये नियम बना लें कि रोजाना जाकर के तांबे के पात्र से आपने वृक्ष पर अर्थात पीपल के वृक्ष पर ये, ये पानी चढ़ाना है और इस मंत्र का जाप करना है। कुंडली में फोर्थ हाउस, नाइन्थ हाउस और टेंथ हाउस अर्थात चतुर्थ भाव, नवम भाव और दसम भाव में सूर्य या राहु या चंद्रमा या राहु की युति हो तो पितृदोष उत्पन्न होता है, उसे श्रापित दोष कहा जाता है। इसी प्रकार पंचम भाव में राहु और गुरु की युति हो तो इसे गुरु राहु चांडाल योग भी चांडाल योग भी बोला जाता है और यह प्रबल पितृदोष कारक होता है। संतान भाव में इस दोष के कारण जो डिलीवरी है वो बहुत कष्टकारक होती है, वो बहुत खतरनाक ढंग से होती है या बहुत ज़्यादा केयरफुल उसको रखना पड़ता है, बहुत ध्यान रखना पड़ता है, नहीं तो यहाँ पर ऐसी सिचुएशन जान जाने का खतरा हमेशा रहता है। आठवें या बारहवें, एट्थ हाउस या ट्वेल्थ हाउस में स्थित बृहस्पति प्रेतात्मा से पितृदोष करता है। यदि इन भावों में राहु और बुध की युति भी हो तो सप्तम अष्टम भाव में राहु और शुक्र की युति हो तब भी पूर्वजों के दोष से पितृदोष होता है, पितृदोष होता है। यदि राहु और शुक्र की युति ट्वेल्थ हाउस में हो तो पितृदोष का कारण स्त्री जातक से होता है, अर्थात आपके खानदान में, आपके परिवार में किसी स्त्री की मौत हुई है, वो पितृदोष का कारण है। इसका कारण भी स्पष्ट है कि बारहवां भाव भोग और सैया सुख का स्थान है, अतः स्त्री जातक से दोष होना स्वाभाविक माना जाता है। इसके अतिरिक्त और भी कुंडली में बहुत से योग होते हैं जिनके कारण जातक पितृदोष से ग्रसित होता है। पितृदोष भी भांति भांति के हो सकते हैं। इनमें पितृश्राप, मातृश्राप, प्रेत श्राप आदि दोषों के कारण जातक को बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। जब पितृगण नाराज हो जाते हैं तो श्राप देते हैं, जिसके कारण व्यक्ति का जीवन नरक के समान हो सकता है। ठीक, यदि पिता द्वारा श्राप दिया जाए तो पितृश्राप कहलाता है, ये माता द्वारा श्राप दिया जाए तो मातृश्राप कहलाया जाता है। इन दोषों का पता भी कुंडली से लगाया जा सकता है। आपने अपने जीवन में यदि आपकी kundali mein pitradosh है या नहीं है ये जरूर चेक करवाना चाहिए। आसपास कोई भी विद्वान ज्योतिषी देखिए, यदि वो है तो श्राद्ध पक्ष से पहले पहले उनसे कुंडली मिलवा लीजिए, कुंडली दिखवा लीजिए, और यदि ऐसा कुछ है तो आपने पितृ शांति कवच धारण करना चाहिए। ये जो पितृपक्ष आने वाले हैं उसमें जो भी पितरों की शांति से रिलेटेड प्रयोग हो सकते हैं, साधनाएं हो सकती है, वो जरूर करें।
पिंडदान करें, श्राद्ध करें, तर्पण करें, जो कुछ भी हो सकता है। कोई कर्मकांडी ब्राह्मण से, कोई कर्मकांडी पंडित जी से, कोई कर्मकांडी जो भी महाराज हो उनसे मिल लीजिए। उनको आप प्यार से, स्नेह से, आदरपूर्वक जो कुछ भी पूछ सकते हैं पूछिए, और यदि वो कर्म करा सकते हैं तो उनसे ज़रूर वो कर्म कराइए। अर्थात आपके जीवन में यदि कालसर्प योग है, चांडाल योग है, जो भी आपकी कुंडली में यदि कोई योग है तो आपको समय पर उसका निराकरण जरूर कराना चाहिए, ताकि आने वाली आपकी संतान को भी पितृदोष, शापित दोष या जो कालसर्प दोष ना मिले। मैंने बहुत से ऐसे लोग देखे हैं, उनकी कुंडलियां देखी है कि उनके पिता को कालसर्प योग है तो जितनी संतानें पैदा हुई उन सबको सेम योग है, कालसर्प योग है। तो जब तक हम उस योग की शांति नहीं कराएंगे तो वो आगे से आगे ज़िंदगी में चलता रहेगा। अर्थात आपके बच्चों की कुंडली में तो फिर पुत्र की कुंडली में पहुंच जाएगा यह सब कुछ। और कालसर्प योग जीवन में ऊंचाइयां भी बहुत देता है, तो व्यक्ति को एकदम गहराई तक भी धकेल देता है। अब बात करते हैं श्राद्ध की। एक सामान्य सी जिज्ञासा है कि क्या श्राद्ध पितरों को मिलता है? तो मेरा आंसर है कि जब हम अपना जन्मदिन मनाते हैं तो हम बहुत खुश हो जाते हैं, बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। ठीक उसी तरह मृत प्राणी या मृत पूर्वज जो पितर हैं उनकी मरण तिथि को भी उनको याद किया जाए तो क्या उनको तृप्ति नहीं मिलेगी? क्या उनको प्रसन्नता नहीं मिलेगी? जन्म के बाद भी श्राद्ध मिल सकता है या नहीं मिल सकता है, या उसका प्रतिफल कैसे मिलता है? गीता में श्री कृष्ण भगवान ने कहा है कि जातस्य ही ध्रुवो मृत्यु ध्रुवम जन्म मृत्युस्य च। जन्म लेने वाले की मृत्यु निश्चित है और मरने वाले का जन्म भी निश्चित है। लेकिन यह बात यहां पर सत्य है कि इसमें अवधि का निर्देश नहीं है। अर्थात इधर आदमी मर जाएगा और इधर वापस रीबर्थ हो जाएगा, वापस जन्म लेगा, ऐसा नहीं है। कहा गया है कि जो व्यक्ति मरेगा उसका जन्म होगा और जो जन्मा है उसकी मृत्यु जरूर होगी। कब होगी यह नहीं कहा गया है। अतः मृत प्राणी की आत्मा अगर अतृप्त हो तो भूत, प्रेत, पशु आदि योनि ग्रहण करती है, और अगर सुकर्मा है तो पितृ रूप में प्रकट होते हैं। अगर उभय कर्मा है तो मनुष्य, सर्प, कीट आदि योगियों में, योनियों में आत्माएं जन्म लेती है। हमारा यह शरीर पंच भौतिक है, फाइव एलिमेंट से बना हुआ है। मरने के बाद वायु रूप सूक्ष्म शरीर बनता है, पर चौदह मूल प्रवृत्तियां ज्यों की त्यों बनी रहती है। अतः जो भी व्यक्ति में जो मूल गुण होते हैं या जो मूल प्रवृत्तियां होती है वो हर योनि में जाएगा तब भी सेम के सेम बनी रहेगी। शास्त्र कहते हैं कि मरने के बाद भी प्राणी के निमित्त किया गया कर्म उस मृत्यु लोक में शास्त्र विधि से करे तो उसे किसी भी योनि में हो कर्म फल प्राप्त होता है। अगर हमारे पिता, हमारे दादा आदि देवलोक में हैं तो अमृत रूप में, और किसी अन्य योनि को कर्मानुसार चले गए हैं तो वह खाद्यान्न रूप में उसी योनि में खाद्य योग्य वस्तु के रूप में परिणित होकर के उस रूप में परिवर्तित होकर के उन्हें मिलेगा।
जैसे यहां से किया गया मनी ऑर्डर प्रत्येक देश में वहां के रुपयों में परिवर्तित होकर के मिलता है। अमेरिका भेजेंगे तो वहां डॉलर के रूप में मिल जाएगा, जो भी आप पैसा भेजेंगे। यहाँ तो बैंक को देंगे रुपये में, इंडियन रुपीज़ में, और वहां उन्हें मिलेगा डॉलर में। हम हमारे वंशजों का श्राद्ध करते रहते हैं, उसी दिन हमें अकस्मात किसी न किसी बहाने मिठाई, कपड़े, धन, अनएक्सपेक्टेड गेन प्राप्त होता है। इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई संदेह नहीं है। अतः हर व्यक्ति को अपने पितरों की प्रसन्नता के लिए, उनकी शांति के लिए शास्त्रों द्वारा, पुराणों द्वारा जो विधि बताई गई है उससे श्राद्ध जरूर करना चाहिए। शास्त्र कहते हैं कि पितरम प्रीति माप्यन्ते प्रीयन्ते सर्वदेवता। पितरों के प्रसन्न रहने से ही सारे देवता प्रसन्न होते हैं, तभी मनुष्य के जप, पूजा, अनुष्ठान, मंत्र, साधना आदि सफल होते हैं, अन्यथा उन्हें लाभ नहीं मिलता, सफलता नहीं मिलती, सक्सेस नहीं मिलती। आयु प्रजा धनम विद्या स्वर्गम मोक्ष सुखनि च प्रयच्छन्ति तथा राज्यम पितृ साध्यम तर्पिता। श्राद्ध से तर्पित हुए पितृ हमें आयु, संतान, धन, विद्या, स्वर्ग, मोक्ष, सुख और राज्य देते हैं। इसलिए ही तो शास्त्रकार चाहे वैदिक कर्म हो या पुराणोक्त, चाहे जो भी कर्म हो, उसके पहले वचनांग नांदी श्राद्ध कर्म करने की आज्ञा देते हैं। हमारा जो मूल उद्देश्य था इस एपिसोड का वह था पितृदोष। तो यदि आपकी कुंडली में पितृदोष है और यदि आपकी कुंडली नहीं है फिर भी आपको ज्ञात करना है कि पितृदोष है या नहीं, तो आपकी लाइफ में, आपके जीवन में संतान नहीं होगी, वंश नहीं चल पाएगा, पैसे की निरंतर हानि होती रहेगी, घर में लड़ाई झगड़ा होता रहेगा, मानसिक अशांति बनी रहेगी, भूत प्रेत या बाधा जो भी होगी वह नहीं हटेगी, घर में दरिद्रता बनी रहेगी, मुकदमे में उलझे रहेंगे और निरंतर घर में कोई न कोई बीमार रहेगा या फिर बच्चों का, स्पेशली कन्या का विवाह नहीं होगा। इनमें से एक न एक बाधा पितृदोष का कारण तो बनी ही रहती है, अतः पितृदोष की शांति जरूर करवानी चाहिए। पितृदोष शांत करने के उपाय। सबसे पहला उपाय है त्रिपिंडी श्राद्ध या तर्पण कराना। सेकंड है पूर्वजों की मृत्यु तिथि पर श्राद्ध करना, जैसा कि 13 से 28 सितंबर 2019 के बीच में पितृपक्ष आएगा, जिस तिथि को आपके पूर्वजों की मृत्यु हुई है उन तिथि पर आपने श्राद्ध, पिंडदान, तर्पण जरूर करना चाहिए। यदि आपके आपके दादा, आपकी दादी दोनों की मृत्यु हो चुकी है, उन उन तिथि पर उनका होगा। यदि मान लीजिए कोई बड़े भाई थे या चाचा थे, उनके कोई वंशज नहीं है, तो आप यदि उनका श्राद्ध कर रहे हैं तो उस तिथि पर उनका करना चाहिए। और सब लोगों का यदि एक साथ में करना चाहते हैं, यदि सक्षम नहीं है तो क्या करें, सर्वपितृ अमावस्या को 28 तारीख को वो श्राद्ध कर सकता है, सबका एक साथ में।
पीपल या बड़, बड़ का मतलब जो जिसकी जड़ें वापस पेड़ से आती हुई नीचे रहती है, वही पीपल के जिसके बड़े बड़े पत्ते होते हैं उसको बड़ कहा जाता है, या खेजड़ी जिसको शमी कहा जाता है, उसमें जल देना चाहिए। जीवन में यथाविधि नारायण बलि एक बार कर्म जरूर कराना चाहिए। श्राद्ध पक्ष के पंद्रह दिनों तक या पूर्वज की मृत्यु तिथि पर तर्पण जरूर करना चाहिए। हर अमावस्या को तर्पण करना और ब्राह्मण भोजन कराना बहुत ज़्यादा शुभ रहता है। अमावस और पूर्णिमा को मंदिर आदि स्थानों पर कच्ची बोन कच्ची भोजन सामग्री यह दान देना चाहिए, अर्थात आटा, दाल, चावल, घी, जो भी मसाले हैं वो सब कच्ची भोजन सामग्री कहलाती है। जो आपकी आस्था है, जो आपकी स्ट्रेंथ है, जो आपकी पॉकेट अलाउ करती है, उतना आपने जो भी ज़रूरतमंद है या आपके आसपास जो पंडित जी रहते हैं, जो ब्राह्मण देवी देवता रहते हैं, उनको ज़रूर देना चाहिए। अपने जीवन में यदि आप सक्षम हैं तो कोई प्याऊ खुलवाएं और या फिर कोई इनको कुआं खुदवा करके दें, चाहे वो गांव के लिए हो, चाहे स्कूल के लिए हो, या कोई इनको जो जो भी ज़रूरतमंद लोग हैं उनके लिए हो। सदाव्रत या अन्न क्षेत्र खोलना चाहिए या अन्न क्षेत्र में दान देना चाहिए, अर्थात जहाँ भंडारा होता है, जहाँ पे गरीबों के लिए भोजन मुफ्त मिलता है, फ्री सेवा होती है, वहाँ पर ज़रूर आपने सेवा देनी चाहिए। आपने जो कुछ भी हो सकता है वो आपसे वहाँ भेंट जरूर करना चाहिए। इस तरह यदि किसी के पितृदोष हो या किसी को अपने पितृदोष से मुक्ति पानी हो तो उसे चाहिए कि इस समय अर्थात सितंबर माह में 13 से 28 सितंबर तक पितृपक्ष में श्राद्ध के अवसर आएंगे, उस श्रद्धा से श्राद्ध पक्ष में अपने पितरों का तर्पण और श्राद्ध करके मुक्ति प्राप्त करे, शांति प्राप्त करे। यही एक ऐसा अवसर है जब पितृलोक के स्वामी अर्यमा देव सभी प्राणियों को अपने अपने स्थान पर श्राद्ध का अवसर प्रदान करते हैं। आश्विन कृष्ण पक्ष जब सूर्य कन्या संक्रांति पर हो, कन्या राशि पर हो, तब पितरों के निमित्त किया गया श्रद्धापूर्वक दान, तर्पण, भोजन आदि उन्हें मिलता है और वह अक्षय हो जाता है, अर्थात वह कभी क्षय नहीं हो सकता। इन पंद्रह तिथियों में प्रत्येक तिथि को उनके पितृ प्रातः सूर्य से सूर्यास्त तक अपने पुत्र पौत्रों के प्रति आशान्वित होकर के उनके द्वार पर आते हैं और उनसे श्रद्धापूर्वक दिए गए दान की अपेक्षा रखते हैं, आशा रखते हैं। यह जो हमने कर्म किया है, यह आपको बतलाया है, यह हमारा आपके प्रति स्नेह और प्यार है। और मैं चाहता हूं कि आप इस जो भी कर्म है, श्राद्ध का कर्म, उसे सीरियसली लें। और यदि आपके जीवन में भी जो मैंने आपको बतलाया पितृदोष से संबंधित, यदि आपकी कुंडली नहीं है फिर भी आपको ये एहसास है कि आपके पितृदोष है, तो आप पितृदोष से संबंधित जो भी उपाय है जरूर करें।
और यदि आपकी कुंडली है तो आप कभी समय निकाल करके आएँ। जिन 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 शहरों में मैं जाता हूँ वहाँ पे अपॉइंटमेंट लेकर के आप मिलें, और या फिर टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के माध्यम से आप किसी भी शहर में, किसी भी देश में रहते हैं तब भी आपकी समस्याओं पर हम चर्चा कर सकते हैं, विश्लेषण कर सकते हैं। और आपके बारे में जो भी लिखना होगा वो लिख करके मैं फ़ोटो खींच करके व्हाट्सएप कर सकता हूं या स्कैन करके आपको मेल कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है उन सब का विश्लेषण करके आपको लेटर के माध्यम से, पत्र के माध्यम से भेजा जाए तो वो भी संभव है, लेकिन इसके लिए आपने एक शेड्यूल का पालन करना पड़ेगा, जो भी एक प्रोसीजर है उसको फॉलो करना पड़ेगा और उस प्रोसीजर को फॉलो करने के लिए हमारे हेड ऑफिस जोधपुर में कांटेक्ट करना पड़ेगा। आपको जो ये प्रोग्राम है, एपिसोड कैसा लगा, हमने जो अपना कर्म किया है, प्रयास किया है, वह आपको कैसा लगा ये बताना है। तो साथ ही साथ आपने जो हमारा प्रयास है उसके बदले में, अर्थात हम भी वापस रिटर्न गिफ्ट चाहते हैं आपसे कि आपको ये जो हमारा प्रयास है वो अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक करें, अपने मित्रों को शेयर करें, साथ ही साथ कमेंट करें, या और कोई भी सब्जेक्ट पर आप चाहते हैं कि हम एपिसोड बनाएं, हम मेहनत करके आप तक वो विश्लेषण दें, तो ज़रूर आप वो सब्जेक्ट हम तक पहुंचाएं कमेंट के माध्यम से, शेयर करें। और साथ ही साथ यदि ये हमारा चैनल आपके जो भी इच्छाएं हैं, आपकी जो भी आकांक्षाएं हैं उन पर खरा उतरता है, हमारा प्रयास आपको सही लगता है, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आप भी हमारे परिवार में शामिल हो पाएँ और हम अपने परिवार का विस्तार कर पाएँ। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना और अपने परिवार का, अपने बच्चों का खूब खूब ख्याल करें, बहुत अच्छे ढंग से आप केयर करें। और साथ ही साथ जो श्राद्ध पक्ष आने वाले हैं उसके लिए आप पहले से ही मेंटली प्रिपेयर हो जाएं। अपने आसपास जो भी पंडित महाराज हैं, जो भी ब्राह्मण देवता हैं, उनसे मिल करके इसके बारे में चर्चा करें, ताकि आपका ये आने वाला समय बहुत ही अच्छा बीते और आपके पितर प्रसन्न होकर के अपनी वापस लोक को जा पाएँ, अर्थात आपको आशीर्वाद प्रदान करते हुए आपका जीवन महका करके जाए। आप सभी को नमस्कार और आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।
दर्शकों, ये कुंडली है और इसमें लिखे नंबर साधारण नहीं बल्कि ग्रहों का एक माया जाल है। इस माया जाल में आपका वर्तमान, भूतकाल और भविष्यकाल छिपा है और साथ में छिपा है आपके जीवन के सुख दुख का रहस्य। आपके जीवन में आई सभी समस्याओं के जिम्मेदार ये नौ ग्रह ही हैं। आपके दुखों और कष्टों का कारण और निवारण आपकी कुंडली में ही छिपा है। जरूरत है सिर्फ ऐसे विद्वान की जो इन नौ ग्रहों की भाषा को समझता हो। ऐसे विद्वानों की श्रेणी में विश्व तंत्र ज्योतिष के संपादक पंडित Kamal Shrimali जी का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। यदि आप भी किसी समस्या से परेशान हैं और पंडित Kamal Shrimali जी से अपनी समस्या का कारण और निवारण जानना चाहते हैं तो हम बता रहे हैं आपको सीधा और सरल रास्ता।
भारत के इन शहरों में आप पंडित जी से मिलकर अपनी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप भारत के किसी अन्य शहर में रहते हैं तो पंडित जी से मिलने का एक बहुत छोटा सा प्रोसीजर है। इस प्रोसीजर को जानने के लिए आप हमारे इन नंबरों पर संपर्क करें।